जय हिंद दोस्तों, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. Service to saving guide में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Navodaya Vidyalaya Samiti ने रिक्रूटमेंट ड्राइव 2021-22 के तहत Jawahar Navodaya Vidyalaya में 87 catering assistant के रिक्त पदों को भरने के लिए भी नोटिफिकेशन जारी किया है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रिक्रूटमेंट ड्राइव 2021-22 में सेलेक्ट होने के लिए आपको कितने Marks लाने पड़ेंगे? वैसे तो सोशल मीडिया में आपने देखा भी होगा और आपने सुना भी होगा कि अलग-अलग तरह के दावे किए जा रहे हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको प्रीवियस रिक्रूटमेंट के आधार पर और किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे पिछली रिक्रूटमेंट ड्राइव में, उसे भी मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। और पिछले जो रिक्रूटमेंट ड्राइव थी 2017 की और 2019 की, तो उसके एडवर्टीजमेंट सहित कितनी वैकेंसी थी और syllabus क्या था और selection criteria क्या था और कैंडिडेट्स को कितने Marks मिले थे, ये सारी जानकारी इस वीडियो में देने जा रहा हूं। और उसके आधार पर मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपको कितने Marks लाने पड़ेंगे सेलेक्ट होने के लिए। तो दोस्तों, पहले मैं इसमें आपको syllabus या इसकी वैकेंसी के बारे में तो आप जानते ही हैं। तो जैसा कि आपने, आपने वैकेंसी देखा ही होगा और आपकी जानकारी होगी ही कि catering assistant की जो टोटल वैकेंसी है वो यहाँ पर 87 है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि टोटल 87 वैकेंसी है यहाँ पर। अब मैं इसका syllabus आपको दिखाने जा रहा हूँ। और दोस्तों, यहाँ आप देख पा रहे हैं catering assistant के लिए जो syllabus रखा गया है कि रिक्रूटमेंट ड्राइव 2021-22 के लिए 15 Marks का रीजनिंग एबिलिटी हो, होगा और 15 Marks के जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और 20 Marks लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी, जिसमें 10 Marks हिंदी और 10 Marks इंग्लिश से। और इसमें जो एक बदलाव हुआ है वो है नॉलेज ऑफ कंप्यूटर ऑपरेशन, जो 10 Marks का अलग से, जो कि रिक्रूटमेंट ड्राइव 2017 और रिक्रूटमेंट ड्राइव 2019 में ये syllabus में नहीं था, इसे नया ऐड किया गया है। और डोमेन नॉलेज यानी कि आपका जो प्रोफेशनल नॉलेज है उससे 60 Marks के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल 120 Marks के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन इसमें जो बदलाव है जिसको आपको ध्यान देना है, और जब मैं आपको एडवर्टीजमेंट दिखाऊंगा 2017 की और 2019 की, तो आप इससे फ़र्क कर सके, क्योंकि selection criteria में भी इस बार अंतर किया गया है। तो selection criteria के लिए आपने जनरल इंस्ट्रक्शन में देखा होगा कि इस बार इसके लिए जो रखा गया है नेगेटिव मार्किंग रखा गया है। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं कि अगर कोई गलत आंसर आप करते हैं तो उसके लिए वन बाई फोर्थ Marks आपके जो करेक्ट आंसर होंगे, करेक्ट यानी कि जितने मार्क्स आपको मिले होंगे, तो प्रत्येक गलत आंसर के लिए वन बाई फोर आपके मार्क्स से डिडक्ट कर लिया जाएगा, जो कि रिक्रूटमेंट ड्राइव 2017 और 2019 में नहीं था। अब मैं आपको एडवर्टीजमेंट सहित रिक्रूटमेंट ड्राइव 2017 की question paper, combined merit list, vacancy और selection criteria और syllabus आपको दिखाने जा रहा हूँ। फिर उसके बाद आपको 2019 की दिखाऊंगा और फिर मैं आपको बताऊंगा कि कितने मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे। तो दोस्तों, आप ये देख रहे हैं Navodaya Vidyalaya Samiti की जो एडवर्टीजमेंट है, जो जिसे आप NVS recruitment 2017 कह सकते हैं, 2017 के लिए ये जारी किया गया था, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। और इसमें आपको दिखा रहा हूँ कि catering assistant के लिए टोटल कितने पद था। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि catering assistant के लिए जो टोटल पद था वो टोटल संख्या थी 61। अब मैं आपको इसके syllabus आपको दिखाने जा रहा हूँ और selection criteria, और फिर आपको question paper भी दिखाऊंगा और combined merit list भी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों 61 vacancy थी और उसके लिए जो syllabus रखा गया था, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर catering assistant के पोस्ट के लिए जो syllabus था वो 100 मार्क्स का था। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि 10 मार्क्स हिंदी और 10 मार्क्स इंग्लिश यानी 20 मार्क्स, और 20 मार्क्स जनरल अवेयरनेस के लिए था, 20 मार्क्स रीजनिंग या मेंटल एबिलिटी के लिए, और 40 मार्क्स के ही सब्जेक्ट से पूछा गया था। टोटल 100 मार्क्स का था और 150 मिनट का टाइम दिया गया था। और 2017 के रिक्रूटमेंट ड्राइव में निगेटिव मार्किंग की प्रोविज़न नहीं थी वहाँ पर, यानी कि निगेटिव मार्किंग नहीं था, उसके लिए वन बाई फोर मार्क्स नहीं काटा गया था, क्योंकि आप यहाँ जनरल इंस्ट्रक्शन में आप देख सकते हैं कि उसका कहीं भी मेंशन यहाँ पर नहीं है जनरल इंस्ट्रक्शन में कि वन बाई फोर मार्क्स काटा जाएगा, यानी कि जो भी मार्क्स मिले थे उसके आधार पर यहाँ आप देख सकते हैं कि result of online computer based test will be published on NVS website. और यहाँ आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर ही रिजल्ट दिया जाएगा, यानी कि इसी आधार पर रिजल्ट बनाया गया था, इसके लिए कोई निगेटिव मार्किंग नहीं थी। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि क्वेश्चन किस तरह के क्वेश्चन आया था, किस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था। तो दोस्तों ये रहा 2017 रिक्रूटमेंट ड्राइव की क्वेश्चन, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं डेट कि 14/1/2018 को यहाँ पर ऑब्जेक्शन इनवाइट करने के लिए, यानी कि फाइनल आंसर की यहाँ पर दिया गया था। अब मैं पहले एक बार आपको धीरे से पूरा क्वेश्चन आंसर आपको दिखा देता हूँ। ये catering assistant के लिए जो क्वेश्चन पूछा गया था 100 मार्क्स का, इस क्वेश्चन को सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा combined merit list, यानी कि इस तरह के जब क्वेश्चन पूछा गया था वहाँ पे कोई निगेटिव मार्किंग नहीं थी, तो कैंडिडेट्स को कितने मार्क्स मिले थे ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों आप ज़रा इसको गौर से देखिए, मैं एक बार शुरू से अंत तक आपको इस क्वेश्चन को दिखा देता हूँ। आप वीडियो रोक के भी इसे देख सकते हैं कि जैसा कि आपने देखा है कि 20 मार्क्स के हिंदी, इंग्लिश और 20 मार्क्स रीजनिंग एबिलिटी के लिए था और फिर 20 मार्क्स जनरल अवेयरनेस के लिए और 40 मार्क्स के जो आपका प्रोफेशनल नॉलेज है, यानी कि आपके सब्जेक्ट से पूछा गया था। आप यहाँ देख सकते हैं। पहले आप एक बार क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए, फिर मैं आपको combined merit list दिखाऊंगा कि combined merit list में कैंडिडेट को इस तरह के क्वेश्चन में कितने मार्क्स मिले थे, जबकि कोई निगेटिव मार्किंग भी नहीं थी, और कित, लास्ट कितने सिलेक्शन तक गया था। जैसा कि आप जानते हैं कि 61 वैकेंसी थी और लास्ट कैंडिडेट को कितने मार्क्स लाने पड़े थे सिलेक्शन के लिए। तो दोस्तों, जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि अभी स्क्रीन पर ये उसी का क्वेश्चन है। मैं इसे थोड़ा धीरे से आगे बढ़ाता हूँ, फिर इसके बाद मैं आपको combined merit list पर ले चलूँगा। वहाँ देख के आप जज कर सकते हैं कि इस तरह का जब क्वेश्चन पूछा गया था तो कितने मार्क्स मिले थे। दोस्तों, ये 96 क्वेश्चन नंबर पर पहुंच चुके हैं। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि टोटल 100 क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 100 तक पहुँच गया है। अब मैं आपको combined merit list दिखाने जा रहा हूँ, दिखाने जा रहा हूँ कि लास्ट कैंडिडेट को कितने मार्क्स लाने पड़े थे। तो दोस्तों, यह जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, 8/3/2018 को यह पब्लिश किया गया था और इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ catering assistant के पद के लिए भी रिजल्ट जारी किया गया था। तो अब आइए आप देखिए catering assistant की मेरिट लिस्ट देखिए, मैं कुछ तक दिखाऊंगा क्योंकि 3000 से ज़्यादा कैंडिडेट थे तो दिखाना संभव नहीं होगा, लेकिन मैं आपको 100 तक लगभग मैं दिखा रहा हूं क्योंकि 61 वैकेंसी थी और combined merit list में 61 को ही होना था। तो दोस्तों, यहाँ अब आप देख रहे हैं कि 2017 के रिक्रूटमेंट ड्राइव की जो combined merit list है, तो आप यहाँ catering assistant की combined merit list देख रहे हैं और इसमें आप देख सकते हैं कि जो जिनको हाईएस्ट मार्क्स मिले था, यानी कि जिस कैंडिडेट को सबसे ज़्यादा मार्क्स मिले थे 81 था, यानी कि 81 हाईएस्ट था आउट ऑफ 100, जबकि कोई निगेटिव मार्किंग नहीं थी। और अब आपको मैं यहाँ पर, जैसा कि आप जानते हैं कि 61 वैकेंसी थी, तो आप इसमें देखिए कि 61 कहाँ तक आता है। चूँकि 61 कैंडिडेट को ही लिया जाना था, तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि जो 61 नंबर का कैंडिडेट है उनको लगभग आप यहाँ देख सकते हैं कि 61 जो नंबर का कैंडिडेट था उनको 68 मार्क्स लाने पड़े थे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 68 मार्क्स लाने पड़े थे, यानी कि 61 कैंडिडेट के लिए जो सिलेक्शन हुआ था तो सिलेक्शन हुआ था हाईएस्ट 82 और लोएस्ट 68 और यहाँ पर कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं थी। और आगे भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप 100 कैंडिडेट तक देख लिए कि इसमें हाईएस्ट 82 और लोएस्ट 68 था। 61 कैंडिडेट का सिलेक्शन इसी में से हुआ था। अब मैं आपको 2019 की जो एडवर्टीजमेंट है और उसके जो वैकेंसी है ये दिखाने के साथ साथ आपको combined merit list दिखाने जा रहा हूँ। लेकिन 2019 में 120 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए थे, जैसा कि रिक्रूटमेंट ड्राइव 2021-22 में आप देख रहे हैं। तो दोस्तों आप ये देख रहे हैं रिक्रूटमेंट ड्राइव 2019 के एडवर्टीजमेंट और इसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ कि catering assistant के लिए आ, कितने पोस्ट थे इसमें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि टोटल जो वैकेंसी था NVS Recruitment Drive 2019 में 26 था और इसके जो syllabus है वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। और NVS Recruitment 2019 का ये syllabus है, देख रहे हैं कि यहाँ चार पार्ट इसमें है और फर्स्ट पार्ट में 15 मार्क्स रीजनिंग एबिलिटी और second part general awareness 15 marks, third part में 30 मार्क्स के लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी यानी 15 मार्क्स इंग्लिश और 15 मार्क्स हिंदी से क्वेश्चन पूछा गया था और 60 मार्क्स पूछा गया था सब्जेक्ट से। तो टोटल 120 मार्क्स का एग्जाम लिया था। लेकिन इसके भी जनरल इंस्ट्रक्शन आप देखेंगे तो इसमें भी किसी भी तरह की निगेटिव मार्किंग नहीं थी। तो मैं आपको एक बार जनरल इंस्ट्रक्शन दिखा देता हूं कि वहां भी कोई निगेटिव मार्किंग नहीं थी। तो आप ये देख रहे हैं कि जनरल इंस्ट्रक्शन और जनरल इंस्ट्रक्शन में आप यहाँ देख सकते हैं, पढ़ के देख सकते हैं और यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है कि there will be no negative marking, यानी कि 2019 के रिक्रूटमेंट ड्राइव में catering assistant के एग्जाम में भी निगेटिव मार्किंग वहाँ पर नहीं थी। और उसका जो selection criteria था वही जो रिटर्न या सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट था उसी के आधार पर combined merit list तैयार किया गया था। तो अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ combined merit list 2019 की, जिसमें 120 मार्क्स के क्वेश्चन पूछा गया था और कितने मार्क्स कैंडिडेट को मिले थे। और जैसा कि आपने देखा है कि टोटल 26 पोस्ट था। तो आइए देखते हैं combined merit list को। तो दोस्तों 2019 के रिक्रूटमेंट ड्राइव की जो रिजल्ट है वो 31/1/2020 को जैसा कि आप देख सकते हैं पब्लिश किया गया था। और यहाँ देख रहे हैं कि ये catering assistant का combined merit list है। और जैसा कि आपको अभी बताया है कि 26 टोटल पोस्ट था। तो अब आप देखिए कि 120 मार्क्स का एग्जाम हुआ था, तो 120 मार्क्स में जैसा कि आप अगर यहाँ पर देख सकते हैं। तो कैंडिडेट को आप ये देखिए कि कितने मार्क्स मिले थे, तो हाईएस्ट आप देख सकते थे जो यहाँ पर 93 मार्क्स स्कोर किया गया था, जो हाईएस्ट स्कोरर था एग्जाम में। और टोटल 26 चूँकि पोस्ट है तो आप 26 को यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 26 वाले कैंडिडेट को 86 मिला था। और इसे अगर आप परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो सेवेंटी, सेवेंटी वन परसेंट के आसपास में ये आ रहा है। तो इसको मैं थोड़ा और आगे दिखा देता हूँ कि किस तरह से मार्क्स मिले थे और टोटल 26 का सिलेक्शन होना था। और पूरा दिखाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चूँकि 26 कैंडिडेट का सिलेक्शन इसी ऑर्डर में होना है। तो टोटल 26 पोस्ट है, तो इससे आप समझ गए कि हाईएस्ट 93 और जो लोएस्ट जिनको मिला होगा वो 86 पर सिलेक्शन हुआ होगा। और कैटेगरी के हिसाब से थोड़ा ऊपर नीचे, यानी कि थोड़ा नीचे भी मेरिट लिस्ट गया होगा। तो दोस्तों ये 70 71 के आसपास आ रहा है। और जैसा कि आपने देखा है कि 2017 में 86 और 67 के बीच में परसेंटेज के बीच में वहाँ पर हुआ है, लेकिन इस बार निगेटिव मार्क्स मार्किंग है, तो संभव है कि इस बार भी 70% के आसपास ही सिलेक्शन रहेगा। यानी कि आप निगेटिव मार्किंग के बाद अगर आप 70% स्कोर करते हैं तो आपका सीट बिल्कुल ही पक्का है एग्जाम में। तो दोस्तों इस तरह से तैयारी करेंगे। वैसे सोशल मीडिया पे बहुत खबर चल रही है और कई सारे फर्जी भी खबर है और सिर्फ अपने चैनल को चलाने के लिए इस तरह का खबर पेश किया गया है। मैं आपको फैक्ट और डाटा के आधार पर मैंने आपको ये बताया है। तो दोस्तों मुझे पूरा विश्वास है कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। और ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।